नीतू के साथ जो हुआ था वह निस्संदेह अच्छा नहीं था, लेकिन उसके ससुर बाबूलाल ने कोई सही समाधान खोजने के बजाय जो किया वह और भी बुरा था। बाबूलाल को अब अपनी गलती का एहसास हो भी तो क्या फायदा। अब तो उसे लाश की हालत देखकर पुलिस वाले तो दूर की बात, कोई भी आम आदमी बता देता कि हत्यारा या हत्यारे मृतका से किस हद तक नफरत करते होंगे। साफ लग रहा था कि हत्या प्रतिशोध के चलते पूरी नृशंसता से की गई थी और युवती के साथ बेरहमी से बलात्कार भी किया गया था। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ को जोड़ते जिला शहडोल के ब्यौहारी थाने के इंचार्ज इंस्पेक्टर सुदीप सोनी को भांपते देर नहीं लगी कि मामला उम्मीद से ज्यादा गंभीर है। 25 मार्च की सुबह सुबह ही उन्हें नजदीक के गांव खामडांड में एक युवती की लाश पड़ी होने की खबर मिली थी। वक्त न गंवाकर सुदीप सोनी ने तुरंत इस वारदात की खबर शहडोल से एसपी सुशांत सक्सेना को दी और पुलिस टीम लेकर खामडांड घटनास्थल की तरफ रवाना हो गए। गांव वाले जैसे उनके आने का ही इंतजार कर रहे थे। पुलिस टीम के आते ही मारे उत्तेजना और रोमांच के उन्होंने सुदीप को बताया कि लाश गांव से थोड़ी दूर आम के बगीचे में पड़ी है। पुलिस टीम जब आम के बाग में पहुंची तो लाश देखते ही दहल उठी। ऐसा बहुत कम होता है कि लाश देखकर पुलिस वाले ही अचकचा जाएं। लाश लगभग 24 वर्षीय युवती की थी, जिसकी गर्दन कटी पड़ी थी। अर्धनग्न सी युवती के शरीर पर केवल ब्लाउज और पेटीकोट थे। ब्लाउज इतना ज्यादा फटा हुआ था कि उसके होने न होने के कोई माने नहीं थे। दोनों स्तनों पर नाखूनों की खरोंच के निशान साफ साफ दिखाई दे रहे थे। पेटीकोट देखकर भी लगता था कि हत्यारे चूंकि उसे साथ नहीं ले जा सकते थे, इसलिए मृतका की कमर पर फेंक गए थे। युवती के गुप्तांग पर जलाए जाने के निशान भी साफ साफ नजर आ रहे थे। गाल पर दांतों से काटे जाने के निशान देखकर शक की कोई गुंजाइश नहीं रह गई थी कि मामला बलात्कार और हत्या का था। खामडांड छोटा सा गांव है जिसमें अधिकतर पिछड़ेड़ और आदिवासी रहते हैं, इसलिए पुलिस को लाश की शिनाख्त में दिक्कत पेश नहीं आई। लाश के मुआयने के बाद जैसे ही सुदीप सोनी गांव वालों से मुखातिब हुए तो पता चला कि मृतका का नाम नीतू राठौर है और वह इसी गांव के किसान बाबूलाल राठौर की बहू और रामजी राठौर की पत्नी है। सुदीप ने तुरंत उपलब्ध तमाम जानकारियां सुशांत सक्सेना को दी और उनके निर्देशानुसार जांच की जिम्मेदारी एसआई अभयराज सिंह को सौंप दी। चूंकि लाश की शिनाख्त हो चुकी थी, इसलिए पुलिस के पास करने को एक ही काम रह गया था कि जल्द से जल्द कातिल का पता लगाए।
कागजी कार्रवाई पूरी करके नीतू की लाश पोस्टमार्टम के लिए भेज दी गई। नीतू की हत्या की खबर उसके मायके वालों को भी दे दी गई थी, जो मऊ गांव में रहते थे। मौके पर अभयराज सिंह को कोई सुराग नहीं लग रहा था। अलबत्ता यह बात जरूर उनकी समझ में आ गई थी कि कातिल उनकी पहुंच से ज्यादा दूर नहीं है। छोटे से गांव में मामूली पूछताछ में यह उजागर हुआ कि नीतू के घर में उसके ससुर बाबूलाल और पति रामजी के अलावा और कोई नहीं है। नीतू और रामजी की शादी अब से कोई चार साल पहले हुई थी। बाबूलाल का अधिकांश वक्त खेत में ही बीतता था और इन दिनों तो फसल पकने को थी, इसलिए दूसरे किसानों की तरह वह खाना खाने ही घर आता था। फसल की रखवाली के लिए वह रात में सोता भी खेत पर ही था। इसी पूछताछ में जो अहम जानकारियां पुलिस के हाथ लगीं, उनमें से पहली यह थी कि रामजी एक कम बुद्धि वाला आदमी है और आए दिन नीतू से उसकी खटपट होती रहती थी। दूसरी जानकारी भी कम महत्वपूर्ण नहीं थी कि दो साल पहले 2016 में इन पति-पत्नी के बीच जमकर झगड़ा हुआ था। झगड़े के बाद नीतू मायके चली गई थी और उसने ससुर व पति के खिलाफ दहेज प्रताड़ना का मामला दर्ज कराया था, पर बाद में सुलह हो जाने पर नीतू वापस ससुराल आ गई थी। ब्यौहारी थाने में पुलिस ने अज्ञात आरोपियों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज कर लिया और नीतू का शव उसके ससुराल वालों को सौंप दिया। दूसरे दिन ही उसका अंतिम संस्कार भी हो गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चला कि उसकी हत्या धारदार हथियार से गला काटकर की गई थी। ये जानकारियां अहम तो थीं, लेकिन हत्यारों तक पहुंचने में कोई मदद नहीं कर पा रही थीं। गांव वाले भी कोई ऐसी जानकारी नहीं दे पा रहे थे जिससे कातिल तक पहुंचने में कोई मदद मिलती। नीतू के अंतिम संस्कार के बाद पुलिस ने उसके मायके वालों से पूछताछ की तो उन्होंने सीधे सीधे हत्या का आरोप बाबूलाल और रामजी लाल पर लगाया। उनका कहना था कि शादी के बाद से ही बाप बेटे दोनों नीतू को दहेज के लिए मारते पीटते रहते थे, लेकिन नीतू की हत्या जिस तरह हुई थी उससे साफ उजागर हो रहा था कि हत्या बलात्कार के बाद इसलिए की गई थी कि हत्यारा अपनी पहचान छिपा सके। वैसे भी आमतौर पर दहेज के लिए हत्याएं इस तरह नहीं की जाती। रामजी राठौर के बयानों से पुलिस वालों को कुछ खास हासिल नहीं हुआ, क्योंकि बातचीत करने पर ही समझ आ गया था कि यह मंदबुद्धि आदमी कुछ भी बोल रहा है। पत्नी की मौत का उस पर कोई खास असर नहीं हुआ था। अभयराज सिंह को वह कहीं से झूठ बोलता नहीं लगा। मंदबुद्धि लोगों को गुस्सा आ जाए तो वे हिंसक भी हो उठते हैं, पर इतने योजनाबद्ध तरीके से हत्या करने की बुद्धि उनमें होती तो वे मंदबुद्धि क्यों कहलाते? बाबूलाल से पूछताछ की गई तो उसने अपने खेत पर व्यस्त होने की बात कही, लेकिन हत्या का शक बेटे रामजी पर ही जताया। इशारों में उसने पुलिस को बताया कि रामजी चूंकि पागल है, इसलिए गुस्से में आकर पत्नी की हत्या कर सकता है।
बाबूलाल ने अपनी बात में दम लाते हुए यह भी कहा कि मुमकिन है कि नीतू रामजी के साथ सोने से इनकार कर रही हो। इस रही थी कि कोई मंदबुद्धि इतनी प्लानिंग से हत्या नहीं कर सकता। अभयराज सिंह ने नीतू के बारे में जानकारियां इकट्ठी करने के लिए एक लेडी कांस्टेबल को काम पर लगा दिया था। अलबत्ता अभी तक की जांच में ऐसी कोई बात सामने नहीं आई थी जिससे यह लगे कि नीतू के चाल चलन में कोई खोट थी। ये सब बातें अभयराज ने जब आला अफसरों से साझा की तो उन्होंने बाबूलाल को टारगेट करने की सलाह दी। महिला कांस्टेबल की दी जानकारियों ने मामला सुलझाने में बड़ी मदद की। पता यह चला कि नीतू दूसरी महिलाओं के साथ मजदूरी करने ब्यौहारी जाती थी और शाम तक लौट आती थी। 25 मार्च को, यानी हादसे के दिन भी वह मजदूरी करने गई थी, लेकिन लौटते वक्त वह गांव के बाहर से ही अपने ससुर बाबूलाल से मिलने खेत की तरफ चली गई थी। बाबूलाल शक के दायरे में तो पहले से ही था, पर इस खुलासे से उस पर शक और गहरा गया था। चूंकि उसे धर दबोचने के लिए कोई पुख्ता सबूत या गवाह नहीं था, इसलिए पुलिस ने बार बार पूछताछ करने का अपना परंपरागत तरीका आजमाया। इस पूछताछ में उसके साथ कोई जोर जबरदस्ती नहीं की गई और न ही कोई यातना दी गई। पुलिस ने तरह तरह से उसे धर्म ग्रंथों का हवाला दिया कि जो जैसे कर्म करता है उसे वैसा ही फल भुगतना पड़ता है, फिर चाहे वह नीचे धरती पर मिले या ऊपर कहीं मिले। धर्मगुरुओं की तरह प्रवचन देकर जुर्म कबूलवाने का शायद यह पहला मामला था। कर्म फल और पाप पुण्य की पौराणिक कहानियों का बाबूलाल पर वाजिब असर पड़ा और उसने अपना गुनाह कबूल कर लिया। यह डर था या ग्लानि थी, यह तो शायद बाबूलाल भी न बता पाए, लेकिन नीतू की हत्या की जो वजह उसने बताई वह वाकई अनूठी थी। कहानी सुनने से पहले पुलिस ने उसकी निशानदेही पर खेत में छिपाई गई हो गई थी। शादी के बाद पत्नी भी ज्यादा साथ नहीं निभा पाई, लेकिन इन तकलीफों से बड़ी उसकी तकलीफ मंदबुद्धि बेटा रामजी था। जवान होते रामजी को देख बाबूलाल का कलेजा मुंह को आता था कि उसके बाद यह लड़का किसके भरोसे रहेगा। कमअक्ल रामजी को पालते पोसते बाबूलाल ने कई जगह उसकी शादी की बात चलाई, लेकिन जिसने भी रामजी की मंदबुद्धि के चर्चे सुने उसने बाबूलाल के सामने हाथ जोड़ लिए। खेती किसानी बहुत ज्यादा भी नहीं थी, इसलिए बाबूलाल ज्यादा पैसों के लिए खेतों में हाड़ तोड़ मेहनत करता था, जिसके चलते चौवन साल की उम्र भी उस पर हावी नहीं हो पाई थी। फिर एक दिन पागल कहे जाने वाले रामजी की तब मानो लाटरी लग गई, जब बात चलाने पर नीतू के घर वाले रामजी से उसकी शादी करने तैयार हो गए। नीतू गठीले बदन की चंचल लड़की थी, जिसे पत्नी बनाने का सपना आसपास के गांवों के कई युवक देख रहे थे।
गौरी चिट्टी नीतू की खूबसूरती के चर्चे हर कहीं थे, पर लोग यह जानकर हैरान रह गए कि उसकी शादी रामजी से हो रही है, जिसे गांव की भाषा में पागल, सभ्य लोगों की भाषा में मंदबुद्धि और आजकल सरकारी जुबां में मानसिक रूप से दिव्यांग कहा जाता है। जब नीतू के घर वालों ने रिश्ते के बाबत हाँ भर दी तो बाबूलाल की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। घर में बहू के पांव पड़ेंगे, अरसे बाद छम छम पायल बजेगी और जल्द ही पोता उसकी गोद में होगा, जैसी बातें सोचकर वह अपनी गुजरी और मौजूदा जिंदगी के दुख भूलता जा रहा था। उधर रामजी पर इसका कोई असर नहीं पड़ा था। वह तो अपनी दुनिया में मस्त था, जैसे कुछ हो ही नहीं रहा हो। शादी के नए कपड़े, धूम धड़ाका, बैंड बाजा, बारात वगैरह उसके लिए बच्चों के खेल जैसी बातें थीं। पर बाबूलाल का मन कह रहा था कि बहू के आते ही वह सुधर भी सकता है। खुशी से फूले नहीं समा रहे बाबूलाल को आने वाली परेशानियों और दुश्वारियों का एहसास तक नहीं था। नीतू बहू बनकर आई तो वाकई घर में रौनक आ गई, पर यह रौनक चार दिन की चांदनी सरीखी साबित हुई। सुहाग रात के वक्त नीतू शर्माती लजाती कमरे में बैठी पति का इंतजार कर रही थी कि वह आएगा, रोमांटिक और प्यार भरी बातें करेगा, फिर मन की बातों के बाद धीरे से तन की बात करेगा और फिर फिल्मों और टीवी सीरियलों में देखे सुहागरात के दृश्य नीतू की जवानी और सपनों को पर लगा रहे थे, जिन्हें सोचकर ही वह रोमांचित हुई जा रही थी। रामजी कमरे में आया और बगैर कुछ कहे सुने बिस्तर पर गया तो नीतू एकदम से कुछ समझ नहीं पाई। उस रात रामजी ने कुछ नहीं किया तो यह सोचकर नीतू ने खुद के मन को तसल्ली दी कि होगी कोई वजह और आजकल के मर्द भी शर्माने में औरतों से कम नहीं है। यह सिलसिला लगातार चला तो शर्म छोड़ते खुद नीतू ने पहल की, लेकिन यह जान समझकर वह सन्न रह गई कि रामजी मानसिक ही नहीं बल्कि शारीरिक तौर पर भी अक्षम है। एक झटके में आसमान से जमीन पर गिरी नीतू की हालत काटो तो खून नहीं जैसी हो गई थी। घर के कामकाज करती नीतू को लगने लगा था कि उसकी हैसियत एक नौकरानी से ज्यादा कुछ नहीं है और बाबूलाल व रामजी ने उसे धोखा दिया है। ये सोचकर वह चोट खाई नागिन की तरह फुंफकारने लगी। इस पर रामजी ने उसे मारना पीटना शुरू कर दिया तो वह मायके चली गई और दहेज की रिपोर्ट भी लिखा दी। बेटे बहू के बीच अनबन की असल वजह जब बाबूलाल को पता चली तो वह अवाक रह गया। अब उसे समझ आया कि क्यों बात बात पर नीतू गुस्सा होती रहती है। इधर दहेज की रिपोर्ट तलवार बनकर उसके सिर पर लटक रही थी। रामजी को तो कोई फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन पुलिस कार्रवाई से उसका नप जाना तय था। एक समझदार ससुर की तरह बाबूलाल मऊ नीतू के मायके पहुंचा और दुनिया की ऊंच नीच और इज्जत दुहाई देते उसे मनाकर वापस ले आया।
ये पिछले साल नवरात्रि की बात है। नीतू दोबारा ससुराल आ गई। पत्नी क्यों मायके चली गई थी और फिर वापस क्यों आ गई और सेक्स से अनजान रामजी को इन बातों से कोई सरोकार नहीं था। हालात देख बाबूलाल के मन में पाप पनपा और उसने नीतू से नजदीकियां बढ़ानी शुरू कर दी। किसी नयन वेले आशिक की तरह बाबूलाल नीतू की हर पसंद नापसंद का ख्याल रखने लगा तो नीतू भी उसकी तरफ झुकने लगी। आखिर उसे भी पुरुष सुख की जरूरत थी, जिसे वह कहीं बाहर से हासिल करती तो बदनामी भी होती और गलत भी वहीं ठहराई जाती। देह सुख का अघोषित अनुबंध तो बाबूलाल और नीतू के बीच हो गया, लेकिन पहल कौन और कैसे करे, यह दोनों को समझ नहीं आ रहा था। मियां बीवी राजी तो क्या करेगा, काजी वाली बात इन दोनों पर इसीलिए लागू नहीं हो रही थी कि दोनों के बीच कोई काजी था ही नहीं। दोनों भीतर ही भीतर सुलगने लगे थे, पर शायद लोकलाज का झीना सा पर्दा अभी बाकी था। यह पर्दा भी एक दिन टूट गया जब आंगन में नहाती नीतू को बाबूलाल ने देखा। उसके दुधिया और भरे मांसल बदन को देखते ही बाबूलाल के जिस्म में चींटियां सी रेंगी तो सब्र ने जवाब दे दिया। एकाएक उसने नीतू को जकड़ लिया। नीतू ने कोई ऐतराज नहीं जताया। वह तो खुद पुरुष संसर्ग के लिए बेचैन थी। उस दिन जो हुआ नीतू के लिए किसी मनोकामना के पूरी होने से कम नहीं था। बाबूलाल को भी सालों बाद स्त्री सुख मिला था, सो वह भी निहाल हो गया। अब यह रोज रोज का काम हो गया था। दोनों को रोकने टोकने वाला कोई नहीं था। रामजी जैसे ही बिस्तर पर आकर सोता था, नीतू सीधे बाबूलाल के कमरे में जा पहुंचती थी। उम्र और रिश्तों का लिहाज नाजायज संबंधों में नहीं होता और आमतौर पर उनका अंत में किसी तीसरे का रोल जरूर रहता है, पर इन दोनों पर यह बात लागू नहीं थी। ससुर की मर्दानगी पर निहाल हो चली नीतू ने एक दिन बाबूलाल से साफ कह दिया कि अब मुझसे शादी करो, नहीं तो। इस नहीं तो में छिपी धमकी बाबूलाल को समझ आ रही थी और मजबूरी भी, लेकिन जो जिद नीतू कर रही थी उसे वह पूरी नहीं कर सकता था। अब जाकर बाबूलाल को समाज और रिश्तों के मायने समझ आए। समझाने और मना करने पर नीतू झल्लाने लगी थी, जिससे बाबूलाल घबराया हुआ रहने लगा था। नीतू की लत तो उसे भी लग गई थी, पर उस पर लदी शर्त उससे पूरी करते नहीं बन रही थी। साफ है, बाबूलाल बहू के जिस्म को तो भोगना चाहता था, लेकिन समाज को ठेंगा बताकर उसे पत्नी बनाने की बात सोचते ही उसके पैरों तले से जमीन खिसकने लगती थी। जितना वह समझाता था, नीतू उसी तादाद में एक बेतुकी जिद पर अड़ती जा रही थी। अब बाबूलाल नीतू से बचने के बहाने ढूंढने लगा था, जिनमें से एक उसे मिल भी गया था कि फसल पक रही है, इसलिए उसे चौकीदारी के लिए खेत पर सोना पड़ेगा। इसके लिए उसने खेत में झोपड़ी भी डाल ली थी। नीतू जब शहर से मजदूरी कर लौटती थी, तब तक बाबूलाल खेत पर जा चुका होता था। कुछ दिन ऐसे ही बिना मिले गुजरे तो नीतू का सब्र जवाब देने लगा। वैसे भी वह महसूस रह रही थी कि बाबूलाल अब उसमें पहले जैसी दिलचस्पी नहीं लेता।
25 मार्च को नीतू जब सहेलियों के साथ लौटी तो उसे याद आया कि अगले दिन उसे मायके जाना है। मायके जाने से पहले वह अपनी प्यास बुझा लेना चाहती थी, इसलिए सीधे खेत पर पहुंच गई और बाबूलाल को इशारा किया कि आज रात वह यहीं रुकेगी तो बाबूलाल के हाथ के तोते उड़ गए, क्योंकि रात में दूसरे किसान तंबाकू और बीड़ी के लिए उसके पास आते रहते थे। समझाने की कोशिश बेकार थी। फिर भी बाबूलाल ने दूसरे किसानों के आने जाने की बात बताई तो नीतू ने खुद अपने हाथों से अपने कपड़े उतार लिए और धमकी देते हुए बोली, खुले तौर पर मुझसे बीवी की तरह पेश आओ, नहीं तो पुलिस में रिपोर्ट लिखा दूंगी। उस दिन सुबह वह बाबूलाल से कह भी रही थी कि रात में घर पर ही मिलना। रोज रोज की धमकियों और परेशानियों से तंग आ गए बाबूलाल को कुछ नहीं सूझा तो उसने बेरहमी से नीतू की हत्या कर दी और स्तनों को खरोंचा, जिससे मामला सामूहिक बलात्कार का लगे। नीतू का गुप्तांग भी उसने इसी वजह के चलते जलाया था। नीतू की हत्या पर वह उसकी लाश को कंधे पर उठाकर ले गया और आम के बाग में फेंक आया। पुलिस को दिए शुरुआती बयान में वह रामजी को फंसा देना चाहता था, जिससे खुद साफ बच निकले, पर ऐसा नहीं हो पाया। ससुर बहू के अवैध संबंधों का यह मामला अजीब इस लिहाज से है कि इसे और ज्यादा ढोने की हिम्मत नीतू में नहीं बची थी और वह अधेड़ ससुर को ही पति बनाने पर उतारू हो आई थी, यानी राजकुमार, हेमा मालिनी, कमल हासन और पद्मिनी कोल्हापुरे अभिनीत फिल्म एक नई पहेली की तर्ज पर वह अपने ही पति की मां बनने तैयार थी। बड़ी गलती बाबूलाल की है, जिसकी सजा भी वह भुगत रहा है। उसने पहले पागल बेटे की शादी करा दी और जब बेटा बहू की शारीरिक जरूरतें पूरी नहीं कर पाया तो खुद पाप की दलदल में उतर गया। नीतू रखैल की तरह नहीं रहना चाह रही थी, साथ ही वह दुनियादारी की परवाह भी नहीं कर रही थी, इसलिए उससे छुटकारा पाने के लिए बाबूलाल को उसकी हत्या ही आसान रास्ता लगा, पर कानून के हाथों से वह भी नहीं बच पाया। इंसान बड़ा फितरती होता है। अपनी फितरत की बदौलत ही वह न जाने कितनों की जिंदगी बोझ बना देता है। ऐसा वह कभी पैसों के लिए करता है तो कभी अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए। समीर भी ऐसी ही फितरती इंसान था। 12 दिसंबर 2017 को मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के थाना अशोका गार्डन में काफी भीड़भाड़ थी। धीरे धीरे यह भीड़ बढ़ती जा रही थी। लोग यह जानने के लिए उस भीड़ का हिस्सा बनते जा रहे थे कि आखिर यहां हो क्या रहा है। लोग उत्सुकता से एक दूसरे का मुंह भी ताक रहे थे कि यहां हो क्या रहा है।
उधर से गुजरने वाला हर आदमी बिना ठिठके आगे नहीं बढ़ रहा था। इसकी वजह यह थी कि शायद माजरा उसकी समझ में आ जाए। जब उन्हें सच्चाई का पता चला तो सभी के सभी हक्के बक्के रह गए। एक लड़की जिसकी उम्र तेईस से चौबीस साल रही होगी, वह एक लड़के का गिरेबान पकड़कर कह रही थी, सर, इसने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी, इसने मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा किया है। इसके बाद उस लड़की ने थाना पुलिस को जो बताया, उसके अनुसार उस लड़के ने फर्जी आईपीएस अधिकारी बनकर उसे शादी का झांसा दिया था। काफी समय तक वह उसकी इज्जत को तार तार करते हुए उसके भरोसे से खेलता रहा। यही नहीं, शादी करने के नाम पर उसने उससे लाखों रुपए भी लिए थे। लड़की को जब लड़के की सच्चाई का पता चला तो उसने फरार होने की कोशिश की, लेकिन लड़की ने घर वालों की मदद से उसे पकड़ लिया और थाने ले आई। हर मां बाप की यही ख्वाहिश होती है कि वह अपनी औलाद को पढ़ा लिखा कर इस काबिल बना दे कि वह खूब तरक्की करे। ऐसी ही ख्वाहिश याकूब मंसूरी की भी थी। वह अपनी बेटी जेबा को गेट की तैयारी करवा रहे थे, जबकि मुसलमानों में आमतौर पर यही माना जाता है कि लड़कियों को ज्यादा पढ़ा लिखा कर उनसे नौकरी थोड़ी ही करानी है। लेकिन याकूब मंसूरी की सोच इसके विपरीत थी। वह जेबा को पढ़ा लिखा कर कुछ करने के लिए प्रेरित करने के साथ साथ हर तरह से उसकी मदद भी कर रहे थे। जेबा मंसूरी भी अपने वालिद के सपनों को साकार करने में पूरी ईमानदारी से जुटी थी। वह परीक्षा की तैयारी मेहनत से कर रही थी। वह पढ़ने में भी काफी होशियार थी। उसे पूरी उम्मीद थी कि इस साल वह गेट की परीक्षा पास कर लेगी। इसके लिए वह रात दिन मेहनत कर रही थी। लेकिन जो सपने उसने बुने थे, उस पर समीर खान की नजर लग गई। मैट्रिमोनियल साइट से हुई दोस्ती जवान होती लड़की के लिए हर माँ बाप की यही ख्वाहिश होती है कि उनकी बेटी के लिए किसी भी तरह एक अच्छा सा लड़का मिल जाए। इसके लिए माँ बाप लड़के वालों की तमाम तरह की मांगों को पूरी करने की कोशिश भी करते हैं। अच्छे रिश्ते के लिए ही याकूब मंसूरी ने शादी डॉट कॉम पर बेटी जेबा की प्रोफाइल बनाई थी। उन्होंने ऐसा बेटी के सुखद भविष्य के लिए किया था, लेकिन हो गया उल्टा। शायद इसीलिए जहां शादी की शहनाई बजनी थी, वहां अब मातम पसरा था। समाज में आज इतना बदलाव आ गया है कि लड़के लड़कियां अपनी पसंद से शादी करने लगे हैं। इसमें कोई बुराई भी नहीं है, क्योंकि जब लड़के और लड़की को जीवन भर साथ रहना है तो पसंद भी उन्हीं की होनी चाहिए। इसीलिए अब परिचय सम्मेलन आयोजित किए जाने लगे हैं। इससे सबसे बड़ा फायदा यह हुआ है कि लड़के के साथ लड़की को भी अपनी पसंद का जीवन साथी मिल जाता है। चूंकि जमाना हाईटेक हो चुका है, इसलिए अब विवाह के लिए जीवन साथी तलाशने का काम ऑनलाइन भी होने लगा है। कई प्लेटफॉर्म लोगों की शादी के लिए अच्छा जरिया बन गए हैं।
जेबा मंसूरी ने थाना अशोका गार्डन पुलिस को जो तहरीर दी थी, उसके अनुसार शादी के नाम पर उसके साथ धोखा हुआ था। जेबा ने नए साल में अपने लिए तरह तरह के जो अरमान पाले थे, नए साल के कुछ दिनों पहले ही उसके साथ जो हुआ, उससे उसके सारे अरमान एक ही झटके में चकनाचूर हो गए। उसने क्या सोचा था और उसके साथ क्या हो गया? शादी के नाम पर उस लड़के ने उसके साथ बहुत भयानक खेल खेला था, जिसे वह चाहकर भी इस जन्म में नहीं भुला पाएगी। जेबा ने जो शिकायत दर्ज कराई है, उसके अनुसार उसके शादी के नाम पर धोखा खाने की कहानी कुछ इस प्रकार है। जेबा प्रतियोगी परीक्षा गेट की तैयारी कर रही थी। जवान होती बेटी की शादी के लिए पिता याकूब मंसूरी ने शादी डॉट कॉम पर प्रोफाइल बना दी थी। शादी डॉट कॉम के जरिए शादी के लिए उसकी प्रोफाइल पर एक रिक्वेस्ट आई। रिक्वेस्ट में दिए मोबाइल नंबर पर याकूब मंसूरी ने बात की। इस बातचीत में उसने अपना नाम समीर खान बताया था। उसने बताया कि वह चेन्नई में सीबीआई में बतौर अंडरकवर डीएसपी नौकरी करता है। याकूब ने उसके घर वालों से बात करने की इच्छा जाहिर की तो उसने अपने पिता अनवर खान का नंबर दे दिया। अनवर खान से समीर खान के बारे में जानकारी ली गई तो पता चला कि उनका बेटा समीर सीबीआई में अंडरकवर डीएसपी है। फिलहाल उसकी पोस्टिंग चेन्नई में है। बातचीत के लिए जेबा को ले गया होटल में। इसके बाद समीर ने याकूब मंसूरी से जेबा का मोबाइल नंबर यह कहकर मांग लिया कि वह उससे बात करेगा। अगर वह उसे पसंद आ गई तो वह इस जान पहचान को जल्दी ही शादी जैसे खूबसूरत रिश्ते में बदल देगा। याकूब मंसूरी ने समीर की बातों पर विश्वास करके उसे जेबा का नंबर दे दिया। अक्टूबर महीने में एक दिन जेबा के मोबाइल पर समीर ने फोन किया। दोनों में काफी देर तक बातें हुई। दोनों ने एक दूसरे को अपने अपने घर, परिवार और विचारों के बारे में बताया। समीर ने ऐसी लच्छेदार बातें की कि जेबा उसके दिखाए सब्जबाग में फंस गई। इसके बाद अक्सर उनकी बातें होने लगी। व्हाट्सएप पर भी संदेशों का आदान प्रदान होने लगा। ऐसे में ही एक दिन समीर ने भोपाल आकर जेबा से मिलने की ख्वाहिश जाहिर की, जिसे वह मना नहीं कर सकी। समीर के भोपाल आने की बात पर एक ओर जहां जेबा खुश हो रही थी, वहीं दूसरी ओर अनजाना सा डर भी सता रहा था, क्योंकि किसी से फोन पर बात करना अलग बात होती है और आमने सामने मिलना अलग। लेकिन शादी का मामला था, इसीलिए जेबा ने मिलना मुनासिब समझा। आखिर वह समीर को लेने भोपाल रेलवे स्टेशन पर पहुंच गई। यह 22 नवंबर 2017 की बात है।
दोनों ने एक दूसरे को देखा तो पहली नजर में ही पसंद कर लिया। समीर ने जेबा के घर जाने के बजाय उसके साथ स्टेशन से सीधे नूरुसस्बा पैलेस होटल पहुंचा, जबकि जेबा उसे घर ले जाना चाहती थी। लेकिन समीर की मर्जी के आगे उसकी एक न चली। होटल में उसने डबल बेड कमरा लिया था, जिसमें दोनों दो दिनों तक रुके। इस बीच समीर ने अपने परिवार के बारे में जेबा को खूब बढ़ा चढ़ा कर बताया। उसके बताए अनुसार उसके परिवार के ज्यादातर लोग सरकारी नौकरियों में हैं। कोई जज है तो कोई इसी तरह की अन्य सरकारी नौकरी में। अपने पिता के बारे में उसने बताया कि उनका मुंबई में कपड़ों का बहुत बड़ा बिजनेस है, इसलिए वह वहीं रहते हैं। वह बनारस का रहने वाला है, जहां उसकी काफी जमीन जायदाद है। समीर ने पसंद किया जेबा को अपने घर परिवार के बारे में बताकर समीर ने जेबा से कहा कि वह उसे पसंद है और उससे शादी के लिए तैयार है। समीर अच्छे घर का लड़का था और सीबीआई में अफसर था, इसलिए जेबा ने भी हामी भर दी। जेबा के हां करते ही समीर उससे छेड़छाड़ करने लगा। इसके बाद सारी मर्यादाएं लांघते हुए उसने उसके साथ शारीरिक संबंध बना लिए। जेबा भी उसके बहकावे में आकर गुनाहों के ऐसे दलदल में जा फंसी जहां से निकलना किसी भी लड़की के लिए बहुत मुश्किल होता है। भोपाल में दो दिन रुकने के बाद समीर ने कहा कि ऑफिशियल काम से उसे दिल्ली जाना है। इससे जेबा को लगा कि वाकई उसे वहां जरूरी काम होगा, लेकिन बाद में पता चला कि वह सब झूठ था। ये सब जेबा काफी बाद में जान पाई। दिल्ली जाने के बाद समीर ने उसे फोन किया। डरते हुए उसने बताया कि उनके होटल में रुकने का पता उसके घर वालों को चल गया है, जिससे वे काफी नाराज हैं। उसकी बातें सुनकर जेबा शॉक्ड रह गई। वह यह क्या कह रहा है, अब क्या होगा, उसकी कितनी बदनामी होगी। समीर ने जेबा को समझाते हुए कहा कि वह बिल्कुल परेशान न हो। यह बात भोपाल में किसी को पता नहीं है, सिर्फ उसके घर वालों को ही पता है। इस बात से वे काफी नाराज हैं, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है। कुछ दिनों में वह सब संभाल लेगा। वह बिल्कुल परेशान न हो, वह उन्हें मना लेगा। वह फिर भोपाल आ रहा है। दो दिन बाद समीर फिर भोपाल आया और नूरुसस्बा होटल के उसी कमरे में ही रुका। लेकिन इस बार जेबा होटल में उसके साथ नहीं रुकी, लेकिन उससे मिलने रोज आती रही, शारीरिक संबंध बनाता रहा। जेबा ने ऐतराज जताया तो उसने होटल में ही काजी को बुला लिया और उनके सामने कहा कि वह उससे निकाह करके उसे अपनी बीवी मान रहा है। इस तरह से जेबा का निकाह समीर से हो गया। वह समीर की बीवी बनकर रहने लगी, जबकि उनके इस निकाह का कोई लिखित सबूत नहीं था। इतने दिनों तक होटल में साथ रुकने के बाद जेबा समीर को अपने मम्मी पापा से मिलवाने के लिए सागर ले गई, जहां मकरोनिया सागर में उसका पुश्तैनी मकान था। वहां भी वह अपनी लच्छेदार बातों के जाल में फंसाकर जेबा के घर वालों के सामने एक अच्छा लड़का बना रहा। याकूब मंसूरी और उनकी पत्नी को भी समीर पसंद आ गया था।
अब इस रिश्ते में कोई अड़चन नहीं थी। कुछ समय तक सागर में रुककर दोनों भोपाल लौट आए। समीर भोपाल स्थित जेबा के घर पर भी कई दिनों तक रुका। वहां भी दोनों ने जिस्मानी रिश्ते बनाए। निंग के लिए जाने की बात कहकर ठगे लाखों रुपए समीर ने जेबा के साथ साथ उसके घर वालों को भी इस बात का पक्का यकीन दिला दिया था कि वह सीबीआई में अंडरकवर डीएसपी है और उसका सिलेक्शन आईपीएस के रूप में हो गया है, जिसकी ट्रेनिंग हैदराबाद में होनी है। आईपीएस की ट्रेनिंग पर वह इसलिए नहीं जा पा रहा था क्योंकि किसी वजह से स्टे लगा था, लेकिन अब स्टे हट गया है, इसलिए उसे ट्रेनिंग के लिए हैदराबाद जाना है। ऐसे में ही जेबा ने उससे पूछ लिया कि वह वर्दी क्यों नहीं पहनता, तो उसने कहा कि वह सीबीआई अफसर है, इसलिए उसे पहचान छिपाकर रखनी पड़ती है। जब कभी ऑफिस जाना होता है तो वह वर्दी पहनता है। जेबा के कहने पर एक दिन समीर ने उसे आईपीएस की वर्दी पहनकर दिखाते हुए कहा कि जब कभी ऑफिशियल मीटिंग होती है तब वह यह वर्दी पहनकर जाता है। जेबा को उस वर्दी पर संदेह हुआ क्योंकि उस पर सीनियर अफसरों के बैज लगे थे। इसके बाद समीर ने उसे सील लगे हुए कई दस्तावेज दिखाए। एक दिन समीर परेशान सा सोफे पर चुपचाप बैठा था। जेबा ने परेशानी की वजह पूछी तो उसने धीमी आवाज में कहा, क्या बताऊं, मुझे ट्रेनिंग के लिए हैदराबाद जाना है, जिसके लिए काफी पैसों की जरूरत है। होटल में मिलने को लेकर पापा अभी तक नाराज हैं, इसलिए उनसे किसी तरह की मदद की उम्मीद नहीं है। अब परेशानी यह है कि ट्रेनिंग का खर्च कहां से आएगा। समीर की बातों में आकर जेबा ने कहा, आप परेशान मत होइए, मैं आपके लिए पैसों का इंतजाम कर दूंगी। समीर मना करता रहा। इसके बावजूद कई बार में जेबा ने तकरीबन दो लाख रुपए उसे दे दिए, क्योंकि उसे कभी उस पर संदेह नहीं हुआ था। परिवार से मिलवाने की बात को टाल जाता था। जब भी जेबा समीर से घर वालों के बारे में पूछती या मिलवाने की बात कहती, वह कोई न कोई बहाना बनाकर टाल जाता। जेबा को उससे मिले करीब दो महीने हो गए थे, लेकिन उसने अपने मम्मी पापा से मिलवाने की कौन कहे, फोन पर बात तक नहीं करवाई थी। इन्हीं बातों से जेबा को उस पर शक होने लगा। संदेह गहराया तो उसने अपने पापा से समीर के बारे में पता करने को कहा। उसने और उसके मम्मी पापा ने समीर से उसकी नौकरी और पढ़ाई के कागजात मांगे तो वह टाल मटोल करने लगा। याकूब मंसूरी ने अपने कई परिचितों को समीर के बारे में पता करने के लिए लगा दिया। नतीजा यह निकला कि उसकी असलियत का पता चल गया। समीर को पता नहीं कैसे भनक लग गई कि उसकी पोल खुल गई है। वह अपना बैग लेकर घर से भागने की फिराक में था। तभी जेबा ने कहा, समीर, हमें तुम्हारी असलियत का पता चल गया है। अब मैं तुम्हें पुलिस के हवाले करूंगी, जिससे तुम्हारी जिंदगी जेल में कटेगी।
समीर डर गया। उसने कहा, अगर तुम लोगों ने मेरी शिकायत पुलिस में की तो मैं तुम सभी को जान से मार दूंगा। लेकिन उसकी इस धमकी से न जेबा डरी और न उसके मम्मी पापा। याकूब मंसूरी ने अपने दोस्तों की मदद से समीर को पकड़ लिया और थाना अशोका गार्डन ले गए, जहां वह खुद को पुलिस अधिकारी होने का भरोसा दिलाता रहा और वादा करता रहा कि जेबा से ही शादी करेगा। लेकिन शादी का झांसा देकर शारीरिक शोषण करने के साथ लाखों रुपए ऐंठने वाले समीर की असलियत जेबा को पता चल गई थी, इसलिए उसने उसकी किसी बात पर भरोसा नहीं किया। मामले की नजाकत को भांपते हुए अशोका गार्डन पुलिस ने समीर को तुरंत हिरासत में ले लिया। समीर को हिरासत में लेने के बाद पुलिस ने याकूब मंसूरी के घर में रखे उसके बैग को कब्जे में लेकर तलाशी ली तो उसमें से राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, सीबीआई सहित कई संस्थानों की फर्जी मोहरें मिली। यही नहीं, उसके पास से डीआईजी रैंक के पुलिस अधिकारी की वर्दी भी मिली। समीर ने एक गलती यह की थी कि उसने जो वर्दी खरीदी थी वह डीआईजी रैंक के पुलिस अधिकारी की थी। तीन स्टार और अशोक चक्र लगी वर्दी को पुलिस ने कब्जे में ले लिया था। पूछताछ में उसने बताया कि यह वर्दी उसने बिहार के भागलपुर से खरीदी थी। शातिर दिमाग है ठग समीर अनवर खान बहुत ही शातिर दिमाग था। उसने बड़ी चालाकी से शादी डॉट कॉम पर अपनी प्रोफाइल बनाकर जेबा मंसूरी जैसी पढ़ी लिखी लड़की को अपने जाल में फांस लिया था। बाद में पता चला कि उसने ऐसा ही कारनामा पंजाब में किया था। मध्य प्रदेश पुलिस ने पंजाब पुलिस से जानकारी हासिल की तो पता चला कि ऐसे ही मामले में वह वहां भी गिरफ्तार किया गया था। जमानत पर रिहा होने के बाद वह फरार हो गया था। पुलिस द्वारा की गई पूछताछ के अनुसार समीर मूल रूप से उत्तर प्रदेश के जिला वाराणसी का रहने वाला था। उसने दिखावे के लिए एमटेक में अप्लाई कर रखा था। उसके पिता मुंबई में झुग्गी झोपड़ी में रहते थे और फेरी में कपड़े बेचकर गुजर बसर करते थे। उसने जेबा से बताया था कि वाराणसी में उसकी तमाम जमीन जायदाद है, लेकिन यह सब झूठ था। मजे की बात यह थी कि उसने पंजाब में जो धोखाधड़ी की थी उसमें उसने 40 से 50 लाख रुपए की चपत लगाई थी, लेकिन कहीं से भी नहीं लगता था कि इतना पैसा उसके पास होगा। थाना अशोका गार्डन पुलिस ने समीर के खिलाफ भादंबी की धारा 170, 419, 420, 471, 472, 473, 376 और 506 के तहत मुकदमा दर्ज किया था।
कथा लिखे जाने तक समीर पुलिस रिमांड पर था। पुलिस उससे कई पहलुओं पर पूछताछ कर रही थी। पुलिस द्वारा की गई पूछताछ में समीर ने जो बताया है, उससे जाहिर होता है कि वह छोटा मोटा अपराधी नहीं है। होटल प्रबंधन को भी लगाया लाखों का चूना, समीर कितना शातिर दिमाग है। इस बात का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि वह भोपाल के सबसे मशहूर होटल नूरू सस्बा में 2 नवंबर 2017 से 23 नवंबर 2017 तक लड़की के साथ रुका रहा, लेकिन होटल प्रबंधन को उसकी कारगुजारियों की तनिक भी भनक नहीं लगी। वह इतने बड़े होटल को लाखों का चूना लगाकर रफू चक्कर हो गया था। अच्छा हुआ कि वक्त रहते जेबा मंसूरी को उस पर शक हो गया, वरना हाथ से निकलने के बाद फिर शायद ही कभी वह चंगुल में फंसता। नूरू सस्बा पैलेस होटल में 20 दिनों से ज्यादा रहने के बाद भी वह पैसे दिए बिना वहां से फरार हो गया था। होटल प्रबंधन के बताए अनुसार 2 नवंबर से 23 नवंबर 2017 तक होटल में रहने और खाने पीने का बिल दो लाख पंद्रह हजार तीन सौ ग्यारह रुपये बना था। समीर ने चालाकी से काम लेते हुए होटल प्रबंधन को भरोसे में लेने के लिए बीस हजार रुपये एडवांस जमा करा दिए थे। उसे वहां 24 नवंबर तक रुकना था, लेकिन एक दिन पहले ही वह अपना बोरिया बिस्तर समेटकर वहां से चलता बना। पंजाब में आईएएस बनकर कर चुका है फर्जीवाड़ा। समीर के बताए अनुसार उसने पंजाब के कपूरथला में भी एक बीएससी की छात्रा के साथ जालसाजी की थी। वहां भी उसने कुछ ऐसी ही कहानी गढ़ी थी। उसने वहां बताया था कि उसका सिलेक्शन आईएएस में हो गया है। इस तरह उसके बहकावे में आकर उस लड़की ने समीर से साल 2016 में निकाह कर लिया था। वहां उसने अपना नाम शमशेर बताया था। जब फर्जी आईएएस का झूठ सामने आया तो कपूरथला के थाना फगवाड़ा पुलिस ने जनवरी 2016 में शमशेर के खिलाफ धोखाधड़ी, दहेज अधिनियम और धमकाने की धाराओं में मुकदमा दर्ज करके उसे गिरफ्तार कर लिया था। शमशेर उर्फ समीर वहां दो महीने तक जेल में बंद रहा। उसकी दादी ने जमानत कराई तो जेल से बाहर आते ही वह फरार हो गया। अब देखना यह है कि मध्य प्रदेश के साथ साथ पंजाब पुलिस समीर उर्फ शमशेर को धोखाधड़ी, पैसे ऐंठने, शारीरिक शोषण और फर्जी पदों का गलत इस्तेमाल करने के अपराध में कितनी सजा दिलवा सकती है। पुलिस यह भी पता कर रही है कि यह काम समीर अकेला ही करता था या उसके साथ और कोई भी था। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो का उद्देश्य किसी का दिल दुखाना नहीं है। अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो से आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। क्राइम से बचे, अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।